भूमिपुत्र मंगलदेव ने राशि परिवर्तन किया है और ये अपनी खुद के घर वृश्चिक राशि को छोड़कर के धनु राशि में प्रवेश कर गए हैं। धनु राशि में ये 27 दिसंबर को आ चुके हैं और ये जो भूमिपुत्र हैं और ग्रहों में सेनापति कहे जाते हैं। यहाँ पे आके वृश्चिक राशि, वृश्चिक लग्न वालों को क्या परिणाम देंगे, संपूर्ण चर्चा करेंगे। तो स्वागत है आपका Jyotish Vastu Aur Upaya के चैनल पे। मंगलदेव अभी तक शुभ परिणाम नहीं दे पा रहे थे 27 दिसंबर से पहले भी, जबकि वो खुद के घर में थे, क्योंकि शनि की दृष्टि उनके ऊपर पड़ रही थी, इस कारण से वो अपने बेहतर परिणाम देने में सफलता उनको नहीं मिल रही थी। अब वो बेहतर परिणाम दे पाएंगे क्योंकि अब वो हैं गुरु की दृष्टि के अंदर, साथ ही साथ सूर्य के साथ भी रहेंगे तो सेनापति और राजा एक संग बैठेंगे तो आपके जीवन में अवश्य ही बदलाव आएंगे। मंगल हमारे जीवन में उत्साह, पराक्रम, जोश, वीरता, रक्त, जमीन जायदाद, भाई, नौकरी, ब्लड प्रेशर से संबंधित चीजें और क्रोध के कारण भी यही है। इसी के कारण से मंगल देव हमारे यहाँ पे जब भी धनु राशि में आते हैं तो रोगों का नाश तो करते ही हैं, साथ ही साथ शत्रुओं को भी नष्ट करने की क्षमता मंगलदेव के अंदर है। तो मंगलदेव क्या परिणाम देंगे? देखिए, सूर्य के साथ ये रहेंगे करीब करीब 14 जनवरी तक, तो बेहतर परिणाम देंगे 27 दिसंबर से लेकर 14 जनवरी तक, और वृश्चिक राशि वालों के लिए बहुत ही श्रेष्ठ परिणाम प्राप्त होएगा। स्टार्टिंग के 8-10 दिन तक ये थोड़े से अस्त भी रहेंगे, परंतु कोई दिक्कत नहीं है। आपके लिए 14 जनवरी तक का समय बहुत ही श्रेष्ठ है और बाद का टाइम भी श्रेष्ठ जाएगा। थोड़ा सा मध्य के समय ही आपको थोड़ी सी सावधानी रखनी है। तो वृश्चिक राशि वालों के सभी पहलुओं के ऊपर अब हम चर्चा करते हैं। वृश्चिक राशि मंगल प्रधान राशि है और ये बहुत ही जल्दबाज थोड़ी सी रहती है। इस कारण से इस गोचर काल में आपको बहुत ही सोच समझ के बोलना है और बहुत ही सोच समझ के कार्य करना है। सबसे पहले बात करते हैं धन की स्थिति की। सुंदर राजयोग का निर्माण आपके हो रहा है और मंगल देव आ रहे हैं, 27 दिसंबर को आ चुके हैं ये आपके दूसरे घर के अंदर। दूसरा घर होता है हमारे कुटुंब का, धन का और वाणी का, तो इनसे संबंधित रिजल्ट आएंगे। धन की स्थिति की बात करें तो इस गोचर काल के अंदर वृश्चिक राशि या वृश्चिक लग्न कुछ भी हो आपका, आपकी आर्थिक स्थिति काफी मजबूत रहेगी और धन की दृष्टि से आप काफी फायदेमंद स्थिति में रहने वाले हैं। अचानक से धन प्राप्ति का योग भी आपका बन रहा है। कुल मिला के देखें तो आपकी फाइनेंशियल स्थिति काफी बढ़िया रहेगी और आपको कोई सा भी आपका फील्ड हो, कोई सा भी कार्य क्षेत्र हो, आपको हर तरफ से लाभ की मात्रा देखने को मिलेगी। अब अगर आप व्यापारी हैं तो आपका व्यापार इस गोचर काल में बहुत ही अच्छा चलेगा। आप व्यापार में काफी मुनाफा अर्जित करेंगे, आपको नए नए क्लाइंट भी मिलेंगे, नए नए ऑर्डर भी आएंगे आपके पास और बड़े ऑर्डर अचानक से आपके पास आएंगे, जिससे अचानक से आपके धन प्राप्ति और लाभ की मात्रा आप देखेंगे जो आपने सोची नहीं थी, ऐसी ऐसी जगह से आपको धन आएगा।
आपका व्यापार में काफी उन्नति होगी, ग्रोथ होगी और सफलता से आपका व्यापार चलेगा। अगर आप एक व्यापार करते हैं तो इस गोचर काल के अंदर आप एक से अधिक व्यापार करने की आपकी कामना होगी, तो उस कामना के ऊपर आप अंकुश न लगाएं। वो कोई भी जो स्टार्टअप आप करना चाहते हैं अवश्य करें। ग्रह गोचर की स्थिति आपको पक्ष में अवश्य ही लाके खड़ा करेगी। इस समय आप व्यापारी हैं तो और ज्यादा आप अपने दूसरे फील्ड के अंदर अपना हाथ आजमाएंगे, दूसरे व्यापार के बारे में सोचेंगे और वो प्रयास आपके सफल होंगे। अगर आप नौकरी करते हैं तो नौकरी के साथ आपको व्यापार करने की भी इच्छा इस गोचर काल में जागृत होगी। तो इस दृष्टि से देखें तो व्यापार में भी सफलता और नौकरी में भी धन लाभ की स्थिति। कुल मिला के देखें तो आर्थिक स्थिति आपकी काफी जबरदस्त रहने वाली है और धन संचय करने में भी कामयाब रहेंगे आप। इस गोचर काल में आप घर की सुख सुविधाओं के ऊपर भी खर्च करेंगे और आपका धन संचित भी होएगा और धन की दृष्टि से आप काफी भाग्यशाली रहने वाले हैं। अब जो लोग नौकरी पेशा हैं उनको अपने कार्य क्षेत्र में बहुत ही अच्छी परिस्थितियां बनेगी। वर्क प्लेस पे आपका दबदबा कायम होगा, यानी कि ऐसा नहीं है कि आपके पास जॉब नहीं है। जॉब नहीं है तो आप जॉब के लिए ट्राई कीजिए, आपकी जॉब लग सकती है। और अगर आप जॉब में हैं तो आपका प्रमोशन हो सकता है। कहीं आपका जॉब के ऊपर सिलेक्शन बाकी था तो इस गोचर काल में आपका सिलेक्शन हो सकता है। कुल मिला के देखें तो आप प्लानिंग बना के नौकरी और काम कारोबार के कार्यों को स्टार्ट करें। सभी कार्य आपके संपन्न होते हुए दिख रहे हैं। साथ ही साथ जो कार्य आपके बिगड़ चुके थे, जो कार्य आपके पीछे छूट चुके थे, पेंडिंग थे, आपको ऐसा लग रहा था कि वो होंगे नहीं, तो वो सभी बिगड़े अटके लटके कार्य सारे इस गोचर काल में संपन्न होंगे। बस जरूरत है सिर्फ आपके प्रयास की। तो इस दृष्टि से देखें तो वृश्चिक राशि वाले काफी भाग्यशाली राशि है। धन उनका संचय हो रहा है, लक्ष्मी की उनके ऊपर कृपा दृष्टि बरस रही है। अपने धन का आप सेविंग करें। धन के संबंध में एक उपाय भी बताऊंगी मैं और एक सलाह भी दूंगी जो अभी आप आगे देखेंगे इस वीडियो के अंदर। भाग्य का आपको साथ मिल रहा है क्योंकि मंगल के ऊपर गुरु की दृष्टि है और भाग्य के बलबूते आपके कार्य होने वाले हैं। पिता से आपको सहयोग प्राप्त होएगा। तो इस दृष्टि से देखें तो बुजुर्गों का आपको आशीर्वाद मिल रहा है। बुजुर्गों के माध्यम से आपको कुछ न कुछ गिफ्ट भी मिल सकता है और बुजुर्गों के माध्यम से आपको कोई धन संपदा भी प्राप्त हो सकती है। मंगल देव अभी अपने मित्र की राशि में आ रहे हैं। मित्र की राशि में आने के कारण सुंदर राजयोग का निर्माण हो रहा है। सूर्य का साथ है, इसलिए आपका मान सम्मान, आत्म सम्मान और आपकी इज्जत समाज में बढ़ने वाली है। कुल मिला के देखें तो वृश्चिक राशि वाले इस गोचर का लाभ उठाएं और अपने जीवन में उन्नति करके एक मील का पत्थर आप स्थापित कर सकते हैं।
जो लोग विवाहित हैं उनका वैवाहिक जीवन भी सुख में चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। और संतान पक्ष से इस गोचर काल में आपको थोड़ी चिंता रह सकती है, तो अपने संतान के साथ अगर आपकी कोई गलतफहमी चल रही है तो उसको दूर करें, संतान को टाइम दें, मानसिक रूप से संतान के स्वास्थ्य का ध्यान रखना बेहद जरूरी है। इस गोचर काल के अंदर पिता के स्वास्थ्य में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है, तो वहां भी आपको ध्यान देने की जरूरत है। पिता को प्रॉपर टाइम दें, उनका बराबर मेडिकल चेकअप, दवाइयों का आप ध्यान रखें, क्योंकि पिता के आशीर्वाद से आपके कार्य हो रहे हैं, तो उनका स्वास्थ्य सही रहना बहुत ही जरूर, जरूरी है। अब एक चीज और है जिसकी हम चर्चा करते हैं कि वृश्चिक राशि वाले इस सुंदर राजयोग का जो निर्माण वाली कुंडली आपकी बन रही है, अत्यंत श्रेष्ठ समय चल रहा है। इस श्रेष्ठ समय के अंदर लव एंड रिलेशनशिप कैसे चलेगी? देखिए, लव एंड रिलेशनशिप में थोड़ी सी प्रॉब्लम ये गोचर देगा, क्योंकि इसकी सीधी दृष्टि चौथी, मंगल के पास भी तीन दृष्टियां होती है, तो चौथी दृष्टि आपके पड़ रही है लव एंड रिलेशनशिप के भाव पे। इस कारण से वहां पे आपको एडजस्ट करने में प्रॉब्लम आ सकती है, आपको एडजस्टमेंट बना के चलना पड़ेगा। और अगर आप अपने विवाह की ओर आगे बढ़ रहे हैं तो विवाह के लिए भी ये समय श्रेष्ठ है। कई लोगों का विवाह इस गोचर काल में हो सकता है, परंतु विवाह करते समय जल्दबाजी न करें। और साथ ही साथ जो लोग विवाहित हैं उनको अपनी संतान का ध्यान रखना है। अगर आपकी संतान छोटी है तो उसके स्वास्थ्य का ध्यान रखें। अगर वो थोड़ी सी किशोरावस्था में है तो उसके भटकाव के संकेत मिल रहे हैं, उसकी संगति के ऊपर आपको ध्यान देना चाहिए। ये थोड़ी सी सावधानियां इस गोचर काल में आपको रखना बेहद जरूरी है। सभी वृश्चिक राशि वाले जातक इस समय, क्योंकि ये वाणी भाव में आपके चंद्रमा मंगलदेव चल रहे हैं, तो वाणी भाव में जब भी चंद्रदेव चलते हैं तो व्यक्ति स्ट्रेट फॉरवर्ड हो जाता है, जो भी उसके मन में आता है वो सीधा बोलता है, चाहे किसी को बुरा लगे चाहे भला लगे। वैसे भी वृश्चिक राशि वाले थोड़े से स्ट्रेट फॉरवर्ड होते ही हैं, तो इस समय आपको अपने मन पे और दिल पे कंट्रोल रख के चलना पड़ेगा। दिल की बात बिल्कुल भी नहीं सुने। जब भी आप वार्तालाप करें अपने से बड़ों से, अपने बुजुर्गों से, अपने बड़े भाई बहनों से, अपने परिजनों से, अपने ससुराल वालों से, तो आप बहुत ही दिमाग से बात करें, वरना आपकी बातें लोगों को चुभ सकती है, उनका उसके कारण आपका नुकसान हो सकता है। क्योंकि बातें चुभना तो ठीक है, कई लोगों के हमको बातें चुभ जाती है, परंतु जब इन बातों के कारण आपका नुकसान हो तो फिर आपको इस और ध्यान देने की जरूरत है। तो बिना सोचे समझे बोलने से बचें आप, क्योंकि वाणी बदल रहे हैं जो आपकी वाणी में तेज ओज और प्रखरता तो लेके आ रहे हैं, परंतु थोड़ी सी कटुता भी आपकी बन रही है। तो इस चीज का ध्यान रखते हुए आगे बढ़ेंगे तो आपके लिए बढ़िया रहेगा। सेवेंथ दृष्टि आपके आठवें भाव पे जा रही है, तो आठवां भाव होता है छुपा हुआ गुप्त का, रोगों का भी भाव यही होता है। तो एक सावधानी और आपको करनी है वृश्चिक राशि वालों की, अगर आपका कोई ऑपरेशन इस गोचर काल में होता है और अगर आप उसे टाल सकें तो बहुत ही अच्छा है। इस गोचर काल में मंगल की दृष्टि सीधी आठवीं पड़ रही है, आपके सातवीं दृष्टि पड़ रही है आपके आठवें भाव के ऊपर, तो आपको इस गोचर काल में अगर आपका ऑपरेशन जरूरी नहीं हो तो आप उसे न कराएं, उसके बाद में आप कराएंगे तो सही रहेगा। भाग्य भाव पे भी मंगल की दृष्टि पड़ रही है आठवीं, तो भाग्य का आपको सपोर्ट मिलेगा, पिता का सपोर्ट मिलेगा, आपके बॉस का भी आपको सपोर्ट मिलेगा। अगर आप काम कारोबारी नौकरी में हो या व्यापार में हो तो आपके उच्च अधिकारियों का, बॉस का, सीनियर्स का आपको सहयोग मिलेगा। तो उनसे संबंध बेहतर बना के चलना भी बहुत जरूरी है। तो बॉस का सम्मान करें, पिता का सम्मान करें, साथ ही साथ वर्क प्लेस पे, घर के बाहर चुगली करने से बचें, क्योंकि चुगली करने से आपके भाग्य में रुकावटें आप स्वयं ही पैदा कर देंगे। तो बिल्कुल भी इस गोचर काल में अपनी वाणी से बिल्कुल हिंसा न करें, न घर में करें न बाहर करें, क्योंकि वाणी के माध्यम से ही आपके कार्य बनेंगे और वाणी के माध्यम से बने बनाए कार्य भी बिगड़ सकते हैं। अब हम बात करते हैं वृश्चिक राशि वाले क्या उपाय करके इस गोचर को श्रेष्ठ बना सकते हैं। उपाय की चर्चा करें उससे पूर्व आपसे विनम्र अनुरोध है कि अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सपोर्ट कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। इस गोचर काल के अंदर वृश्चिक लग्न और वृश्चिक राशि वालों को मंगल के शानदार परिणाम प्राप्त करने के लिए मंगल के आराध्य देव हनुमान जी की आराधना अवश्य करनी चाहिए। प्रतिदिन आप हनुमान चालीसा का पाठ करें। ये जो गोचर है बहुत ही आपको श्रेष्ठ परिणाम देके जाएगा। केसर का तिलक आप स्वयं भी लगाएं और भगवान विष्णु को भी लगाएं। केसर का तिलक या केसर युक्त जल से भगवान शिव का अभिषेक करेंगे, ये भी आपके लिए बढ़िया रहेगा। इस गोचर काल के अंदर आप एक उपाय और कर सकते हैं आप, वो ये कि आप लाल चंदन को भी आप अपने स्वयं के माथे पे लाल चंदन को भगवान विष्णु को लगा सकते हैं, उसमें हल्दी या कुछ मिला करके, केसर मिला करके, और फिर आप भगवान विष्णु को लगाएं और आप स्वयं भी लगाएं। तो केसर के तिलक से आपके कई परिणाम पक्ष में आ जाएंगे, क्योंकि केसर का तिलक उसी समय लगाया जाता है जब गुरु की श्रेष्ठ परिणाम, श्रेष्ठ दृष्टियां प्राप्त करनी हो। अब गुरु की दृष्टि में है ही मंगल देव, तो आपको मंगल के अशुभ परिणाम प्राप्त न हो, इसलिए आप केसर का तिलक अपने माथे पे, मस्तक पे, जीवा पे, नाभि पे अवश्य लगाएं। भगवान शिव की पूजा करना, भगवान हनुमान की पूजा करना आपको बेहतर परिणाम देगा। तो इन उपायों को करके अपने जीवन में शानदार रिजल्ट प्राप्त करें। धन्यवाद।